Kafka स्ट्रीम के बेसिक्स के बारे में बात करते हैं। तो सपोज़ ये एक तुम्हारी Kafka स्ट्रीम्स है, बहुत सारे इनपुट स्ट्रीम्स हैं, ये आ रही हैं और कंज्यूम हो रही हैं इस कंज्यूमर्स में। तो अब देखते हैं कि स्ट्रीम्स का मतलब क्या है। Kafka में तीन मेन तो चीज़ें हैं जो तुम्हें पता होनी चाहिए। पहले है टॉपिक, दूसरी है पार्टीशन, तीसरा है टास्क। टॉपिक पे क्या है? टॉपिक पे मैसेजेस आते हैं, कोई भी मैसेज हो सकता है किसी भी टाइप का। सपोज तुम्हें पता लगाना है कितने यूज़र्स ने लॉगिन करा है, कितने यूज़र्स ने किसी चीज़ पे क्लिक करा है, तो ये कोई भी इवेंट है कहीं से पब्लिश हो रहा है, जैसे ही कोई यूज़र लॉगिन करता है या कुछ क्लिक होता है तुम ये पब्लिश करते हो, और ये किसी एक टॉपिक पे पब्लिश होता है। जो तुम्हारी Kafka स्ट्रीम है वो इस टॉपिक को सब्सक्राइब करती है और जितने मैसेजेस आ रही है उसको देखती है। अब पार्टीशन क्या होता है? तो सपोज जितने भी तुम्हारे मैसेजेस आ रहे हैं वो एक इस कंटेनर में जा रहे हैं, M four, M three, M two, M one. पर क्या होगा कि बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, तो इस कंटेनर को कितना बड़ा कर लोगे, कितना ही बड़ा कर लोगे इस कंटेनर को? क्या करना पड़ेगा, इस कंटेनर को छोड़ना पड़ेगा छोटे छोटे कंटेनर्स में, हॉरिजॉन्टल स्केलिंग करनी पड़ेगी बेसिकली। तो तुमने बहुत सारे कंटेनर्स बना दिए, अब ये मैसेजेस आ रहे हैं, पर अब इन मैसेजेस को डिवाइड कैसे करोगे? बहुत सारे तरीके हैं इसके, या तो तुम राउंड रॉबिन कर दो, पर उसके अंदर दिक्कत क्या है कि ऑर्डर नहीं मेंटेन रहेगा। Kafka की एक बहुत अच्छी बात यह है कि जो भी मैसेजेस आते हैं वो एक पर्टिकुलर पार्टीशन में ऑर्डर में रहता है, पर्टिकुलर पार्टीशन में, ये ध्यान रखना। तो ये डिफरेंट डिफरेंट कंटेनर है, तो each container is a different partition. तो अब ये जो मैसेजेस आ रहे हैं, ये एक कंटेनर में जितने मैसेजेस आ रहे हैं वो सीक्वेंस में होने चाहिए। अब ये सीक्वेंस कैसे डिफाइन होगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि मैसेज की एक हैश बनाएंगे। तो जो भी मैसेज आ रहा है उसकी हैश बनाएंगे। तो सपोज तुमने हैश ऐसे बनाई है कि एक पर्टिकुलर टाइप के यूज़र्स एक ही जगह पे आएंगे, मतलब जो एडमिन यूज़र्स हैं वो सपोज एक पार्टीशन में आ रहे हैं, जो तुम्हारे मेन यूज़र्स हैं वो दूसरे पार्टीशन में आ रहे हैं। तो उससे क्या हो रहा है कि जैसे जो भी एक टाइप का यूज़र्स आएगा उनका सीक्वेंस मेंटेन होगा एक पर्टिकुलर पार्टीशन में। तो ये होता है पार्टीशन। तीसरी चीज़ है टास्क। अब ये जो मैसेजेस तुम्हारे आ गए इनको प्रोसेस करोगे, इन इन मैसेजेस को प्रोसेस करना है तो प्रोसेस करोगे कैसे, इन टास्क ही करोगे। तो ये जो तीसरी चीज़ है उसको बोलते हैं टास्क। तो इन ये जो एक ही मैसेजेस इकट्ठे हो गए हैं इनसे टास्क बनता है। तो ये तीन चीज़ें हैं, but is not complete Kafka stream. Kafka stream completely कैसे काम करती है हम इस सीरीज़ में देखेंगे। This is just the first video.